Hello everyone, my name is Nivedita. Noun के इस video में हम बात करने वाले हैं कुछ एक दो कंसेप्ट्स के बारे में। इसके बाद जो नेक्स्ट video होगा उसमें हम Noun पर बेस्ड Errors सॉल्व करेंगे। सो आइए स्टार्ट करते हैं। Collective Noun, English में इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, इसको लेकर हम एक दो चीज़ें आज देखेंगे। Collective Noun क्या होता था? जो ग्रुप को रिप्रेजेंट करता था, किसी भी चीज़ के ग्रुप को जो सेम काइंड का हो, it can be people, it can be animals, it can be things. तो जो ग्रुप ऑफ चीज़ों को बताता है उसे Collective Noun कहते हैं। जैसे कि ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने। A flock of sheep, a fleet of ships, ships के ग्रुप को हम फ्लीट कहते हैं। हर्ड ऑफ कैटल, जो काउज या बफेलो, उनके झुंड को हर्ड कहा जाता है। बेवी ऑफ गर्ल्स, जो गर्ल्स का ग्रुप होता है उसे बेवी कहा जाता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स सुना है आपने। बेंच या ज्यूरी ऑफ जजेस होता है। गैंग ऑफ रॉबर्स होता है। लिटर ऑफ पपीज़, जो छोटे छोटे पपीज़ होते हैं उनके ग्रुप को हम लिटर कहते हैं, या किटन्स के ग्रुप को भी लिटर कहा जाता है। एन आर्मी या कॉलोनी ऑफ एंड्स, एंड्स के झुंड को हम आर्मी कहते हैं। जिन्हें पता ना हो वो इस वर्ड को ध्यान रखें। आर्मी ग्रुप ऑफ सोल्जर्स को तो कहा ही जाता है, एंड्स के ग्रुप को भी हम आर्मी कहते हैं as a collective noun. A pack of cards होता है, क्रू ऑफ सेलर्स होता है, band of musicians, class of students, all these are your collective nouns. ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं Collective Nouns के। ऐसे बहुत सारे Collective Nouns हैं जो आपको पता होने चाहिए। सो पहली बात तो Collective Noun ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। दूसरी बात, Collective Nouns के साथ सिंगुलर VERB लगती हैं और ये न्यूटर जेंडर को फॉलो कर रहे होते हैं। न्यूटर जेंडर से मतलब था हमारा जो it Pronoun होता है, ये इट या इट्स इनका यूज़ कर रहे होते हैं साथ में। मतलब Collective नाउन्स सिंगुलर VERB लेती हैं और न्यूटर जेंडर लेती हैं। जैसे कि Shyam had a flock of sheep, he kept a herdsman for their maintenance. अब सुनने में शायद ये सेंटेंस सही लग रहा होगा कि श्याम के पास शीप का फ्लॉक है, फ्लॉक मतलब ग्रुप ऑफ शीप है, और उसने एक हर्ड्समैन को रखा है उनके मेंटेनेंस के लिए, तो उनके मतलब ग्रुप ऑफ शीप है। तो हमें शायद लग रहा हो कि ये देयर सही है, बट ये सेंटेंस गलत है। हमें कहना चाहिए था Shyam had a flock of sheep, he kept a herdsman for its maintenance. ध्यान रखिए यहाँ पे आएगा इट्स, ना ही हिज ना ही हर, और देयर इसलिए नहीं आएगा क्योंकि ये सिंगुलर पोजेशन लेगा, क्योंकि Collective Noun हमेशा सिंगुलर चीज़ों को फॉलो करेगा। बट अब आता है एक छोटा सा ट्विस्ट। ये जो Collective नाउन्स होते हैं ये सिंगुलर VERB तो लेते ही हैं, बट ज़रूरत पड़ने पर इनके साथ प्लूरल VERB भी लग सकता है अकॉर्डिंग टू the need. अब ये नीड है क्या, तो समझिएगा एक छोटी सी बात। जब भी कोई Collective Noun जो ग्रुप है अगर वो एज ए यूनिट कोई चीज़ कर रहा है, एज अ होल कोई चीज़ कर रहा है, तो उसको ट्रीट किया जाता है सिंगल एंटिटी और तब उसके साथ लगता है सिंगुलर VERB. बट अगर सेंटेंस में ऐसा कुछ भी मेंशन है जिससे पता चल रहा है कि वो जो ग्रुप है वो एक जैसी कोई चीज़ नहीं कर रहा है, अलग अलग कुछ कर रहा है, या सेपरेशन टाइप का कोई भी इंडिकेशन मिलेगा, तो हमें उस Collective Noun के साथ प्लूरल VERB लगानी पड़ती है। And that's why this collective noun is very important, क्योंकि दिखने में तो ये प्लूरल दिखता है लेकिन VERB सिंगुलर लेता है, पर फिर ये भी कह देता है कि ये प्लूरल VERB भी ले सकता है। तो ओवरऑल देखें तो collective nouns can take both singular and plural verb but as per the need. तो वो नीड हमें पहचाननी होगी सेंटेंस में, मतलब इन जनरल तो हम सिंगुलर ही लगाएंगे। जैसे the jury made its decision unanimously, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। यहाँ पे जो ज्यूरी है ये Collective Noun है। अब इसमें ग्रुप ऑफ जजेस होंगे, कम से कम दो तो होंगे, 20 भी हो सकते हैं। तो अगर वो ज्यूरी है तो एक से ज़्यादा लोग हैं, एक से ज़्यादा लोग हैं, फिर भी उसे एज अ यूनिट हम ट्रीट करते हैं तो सिंगुलर VERB, सिंगुलर पोजेशन, ये सब सिंगुलर लगता है। लेकिन अब कभी कभी Collective नाउन्स के साथ हम प्लूरल VERB का भी यूज़ कर सकते हैं। वो कैसे पता चलेगा? तो मान लीजिए सेंटेंस है हमारे सामने, the jury was divided in their opinions. तो जो ज्यूरी, जो ग्रुप ऑफ जजेस हैं, वो डिवाइडेड थे उनके ओपिनियंस में। अब ये जो डिवाइडेड शब्द है, इससे हमें पता चला कि वो जो जजेस हैं उनके बीच में ओपिनियंस जो थे वो मैच नहीं कर रहे थे, दे वर डिवाइडेड। अगर दो जजेस भी थे तो दोनों की राय मैच नहीं कर रही थी, अगर 20 भी थे तो भी अगर उनमें से 5 की भी मैच नहीं कर रही है तो ग्रुप हमारा दो हिस्सों में बट चुका है। तो कभी भी जब कोई collective noun as a whole कुछ करता है तो उसको सिंगुलर ट्रीट किया जाता है, लेकिन उसमें से अगर ज़रा भी मतभेद हुआ तो वो ग्रुप हमारा दो हिस्सों में बट जाता है और ऐसी कंडीशन में हमें उसके साथ प्लूरल VERB लगानी पड़ती है। तो ये सेंटेंस हमारा गलत था, हमें कहना होगा the jury were divided in their opinions. पहले सेंटेंस में कोई इशू नहीं गया, सेंटेंस में यूनैनिमसली शब्द से भी पता चल गया कि सहमति से, यूनैनिमस का मतलब होता है आम सहमति से मिलकर। तो जब उनने मिलकर कोई डिसीजन लिया है, चाहे वो डिसीजन अच्छा हो चाहे बुरा हो, नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, पर उनने मिलकर डिसीजन लिया है। मतलब अगर उस ज्यूरी में 5 जजेस थे तो पांचों ने एक ही डिसीजन लिया है, इसलिए हमने उसको सिंगुलर ट्रीट करके सिंगुलर पोजीशन लगाई। बट यहाँ पर डिवाइडेड की वजह से हमें एक तो वर करना पड़ा और ये जो देयर है ये ऑलरेडी प्लूरल में था।
कहने का मतलब कि कलेक्टिव नाउन्स दोनों तरीके की VERB ले सकता है अपने साथ। ये डिपेंड करेगा सेंटेंस पे कि वो एज ए यूनिट काम कर रहा है या एज ए डिवीजन। तो अगर कोई भी डिवीजन या सेपरेशन नहीं दिख रहा है तब तक हम उसे सिंगुलर ही ट्रीट करेंगे, लेकिन ऐसा कोई भी इंडिकेटर है जिससे पता चल रहा है कि वो कलेक्टिव Noun अलग अलग कुछ कर रहा है, तब हमें उसके साथ प्लूरल VERB देनी होगी। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। The committee meets here every Thursday. अब इस सेंटेंस में ऐसा कुछ भी नहीं पता चल रहा है कि उस कमेटी के जो मेंबर हैं वो उसमें से आधे लोग मिलते हैं कि आधे लोग नहीं मिलते हैं। उस कमेटी में जितने भी लोग हैं वो सभी लोग हर थर्सडे को यहाँ पर मिलते हैं। तो एज ए यूनिट ही काम हो रहा है, सभी लोग एक जैसा काम कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर ये जो मीट्स है जो कि सिंगुलर VERB है ये बिल्कुल सही हो जाता है। सो ओवरऑल हमने ये समझा कि कलेक्टिव Noun जो ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है इसके साथ हमेशा सिंगुलर VERB आएंगी, न्यूटर जेंडर फॉलो करेगा। बट कभी कभार ऐसा हो सकता है कि इसके साथ हमें प्लूरल VERB लगाना पड़े। वो कब लगाना पड़ेगा? जब सेंटेंस में सेपरेशन या डिवीजन की बात चल रही होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट concept पर। किसी भी सेंटेंस में noun plus preposition plus noun, ध्यान रखिएगा प्रेपोजिशन के दोनों तरफ सेम Noun आया हो, ध्यान रखिएगा सेम Noun, ऐसा नहीं कि एक Noun यहाँ पे दूसरा और यहाँ पे दूसरा। जो शब्द यहाँ लिखा है प्रेपोजिशन के पहले वही शब्द अगर आपने प्रेपोजिशन के बाद देखा तो रूल क्या कहता है कि ये दोनों के दोनों Noun सिंगुलर फॉर्म में होने चाहिए। मतलब प्रेपोजिशन के आगे पीछे सेम Noun रिपीट हुआ हो तो सिंगुलर फॉर्म में मिलना चाहिए और इनके साथ सिंगुलर VERB या सिंगुलर पोजेशन लगनी चाहिए। जैसे कि pages after pages of the Quran were read by him. इस सेंटेंस में ध्यान देना तो प्रेपोजिशन है आफ्टर और इस प्रेपोजिशन के आगे पीछे ये दोनों वर्ड पेजेस पेजेस ये दोनों Noun है, लेकिन एज पर the rule हमें बोला गया है कि ये दोनों Noun सिंगुलर फॉर्म में होने चाहिए थे, मतलब सेंटेंस तो हो गया गलत। तो हमें क्या कहना चाहिए था? Page after page. अब क्या सेंटेंस अभी भी सही हो गया? तो नहीं, सेंटेंस अभी भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आगे उसने ये कहा है कि page after page of the Quran were read by him, तो यहाँ पे जो VERB है वो भी हमें चेक करते आना चाहिए। तो यहाँ पे जो वर है ये प्लूरल है। अब इसका हमें SUBJECT ढूंढना है। क्या इसका SUBJECT कुरान है? नहीं, क्योंकि वो प्रेपोजिशन ऑफ का OBJECT है। क्या इस VERB का SUBJECT ये पेज है? तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि ये प्रेपोजिशन आफ्टर का OBJECT है। तो बचा कौन? पहला वाला शब्द जो कि SUBJECT कहलाएगा। एंड एज you know हमने अभी अभी इसको सिंगुलर में लिखा है तो ये सिंगुलर SUBJECT है, और जब SUBJECT सिंगुलर है तो बट ऑब्वियस है कि ये जो VERB है ये हमारी सिंगुलर होनी चाहिए थी। तो हमें क्या कहना चाहिए था? Page after page of the Quran was read by him.
अब ऐसा करना क्यों पड़ता है? रूल तो हमें समझ में आ गया कि noun plus preposition plus noun हो तो दोनों Noun को सिंगुलर में लिखो और VERB भी सिंगुलर में लिखो। ऐसा करना क्यों पड़ा, तो समझना इस लॉजिक को, क्योंकि कभी अगर आप रूल भूल भी गए तो एटलीस्ट आपका concept आपको हेल्प कर देगा। समझिएगा, कभी भी सेंटेंस में इस टाइप की जब बात बोली जाती है, page after page, one by one, side by side, तो इसमें एक एक करके बात कर रहे होते हैं। मतलब अगर हम सेंटेंस में देखें तो सामने वाले बंदे ने कई पेज पढ़े होंगे, लेकिन एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक पढ़ने की बात चल रही है। तो एट अ टाइम जब एक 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 की बात होती है तो उसको सिंगुलर फॉर्म में लिखा जाता है। और सीधी सी बात है, जब आप उसको सिंगुलर में लिखोगे, SUBJECT सिंगुलर होगा तो VERB तो सिंगुलर होनी ही चाहिए। इसलिए ये रूल बना है कि प्रेपोजिशन के आगे पीछे जब भी सेम Noun आएगा उसे सिंगुलर में लिखना पड़ता है। पर क्यों लिखना पड़ता है, तो उसका रीज़न यही है कि वो एट अ टाइम 1 1 1 1 को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। शायद यही कारण है कि हम कभी नहीं बोलते कि leave the class once by once, हम हमेशा बोलते हैं leave the class one by one, एक एक करके। तो एक एक करके मतलब वन बाय वन। सो इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस भी लगा लेते हैं। ये कुछ सेंटेंसेस हैं आपके सामने, video को पॉज करके ट्राई करिए। होप सो आपके concept क्लियर हो गए होंगे, तो आपके सारे सेंटेंस सही होने चाहिए। पहले सेंटेंस पे आते हैं, ships after ships are heading towards the shore. As you know, after यहाँ प्रेपोजिशन है और उसके आगे पीछे हमें दोनों सेम Noun मिले, तो सबसे पहली बात तो ये दोनों सिंगुलर में होने चाहिए थे, और दूसरी बात इसके साथ VERB भी सिंगुलर चाहिए थी हमको। हालांकि सेंटेंस देखने में सही लग रहा होगा, बट हमारा जब SUBJECT ही सिंगुलर हो जाएगा तो VERB तो ऑटोमेटिकली सिंगुलर करना ही पड़ेगा। तो हमें कहना चाहिए ship after ship is heading towards the shore. Next sentence पे चलते हैं, the audience were captivated by the performance. अब इस सेंटेंस में जो ऑडियंस है ये Collective Noun है। Collective Noun मतलब ग्रुप ऑफ स्पेक्टेटर्स बैठे होंगे। अब बैठे एक से ज़्यादा हैं, पर क्या सेंटेंस में ऐसा कुछ भी मेंशन है कि उसमें से आधे लोग कुछ और कर रहे थे, आधे लोग कुछ और? नहीं, ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है। मतलब ये collective noun as a single entity हम ट्रीट करेंगे, और जब एज अ यूनिट कोई चीज़ इनके बारे में कही जा रही है तो वो सिंगुलर VERB लेगी। That means the audience was captivated by the performance. Captivated का मतलब एक तरीके से खो जाना या मोहित हो जाना या मंत्रमुग्ध हो जाने को कहते हैं। तो जो ऑडियंस थी वो परफॉर्मेंस से मंत्रमुग्ध हो गई थी। बट अगर हम कह दें the audience were asked to take their seats, तो ये सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ सेंटेंस में हम ऑडियंस को कह रहे हैं सब अपनी अपनी सीट पर बैठ जाएं, तो सब इंडिविजुअल काम ही कर रहे होंगे, इसलिए यहाँ पर वर और देयर दोनों सही हो जाएगा। अगले सेंटेंस पे चलें, he begged from doors to doors. As I told you, ये जो डोर्स टू डोर्स है ये noun plus preposition plus noun का सिंटेक्स है, तो हमें इसको सिंगुलर में कहना चाहिए था he begged from door to door. वो घर घर गया या दरवाजे दरवाजे पर गया, तो एक साथ बहुत सारे दरवाजे पर नहीं गया, एक एक करके गया, तो यहाँ पे डोर टू डोर आएगा।
नेक्स्ट सेंटेंस पे देखें, टीम is strong. अभी जो टीम है चाहे 2 लोगों की हो चाहे 200 लोगों की हो, सेंटेंस में एज अ होल इनके बारे में बोल रहे हैं कि जो टीम है वो स्ट्रांग है, मतलब ये एज अ यूनिट काम कर रही है। और अगर एज अ यूनिट काम कर रही है तो यहाँ पे सिंगुलर VERB आएगी जो कि हमने ऑलरेडी लिखी है, तो ये सेंटेंस हमारा नो एरर है। अगला देखें, team is fighting among themselves. अब जो टीम है वो आपस में झगड़ रही है, that means अगर उस टीम में 5 लोग हैं या 50 लोग हैं या 500 लोग भी हैं तो वो आपस में झगड़ रहे हैं। झगड़ रहे हैं that means कहीं ना कहीं उनकी ओपिनियन मैच नहीं कर रही होगी, तभी तो they are fighting. And if they are fighting तो हमें इसको ट्रीट करना होगा प्लूरल, और यहाँ पे आएगा फिर हमारा verb are. So team are fighting among themselves. Last sentence देखते हैं, rows upon rows are built. तो यहाँ पे जो अपॉन है वो प्रेपोजिशन है और रोज रोज हमारा Noun है, तो ये होना चाहिए था row upon row plus are को हमें इज भी करना पड़ेगा, तो सेंटेंस हो जाएगा row upon row is built. So I hope आपको collective noun and noun plus preposition plus noun का concept क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में Noun पर बेस्ड कुछ Errors के साथ। Till then keep practicing.